कुछ ही देर में दिल्ली का दंगल शुरू होने वाला है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ पंकज रौतेला, आप देख रहे हैं R9TV। बस कुछ ही देर बाद मतदाता अपने घर से बाहर निकलकर अपना नेता चुनेगा, वोट करने वाला है। दिल्ली की सभी सत्तर सीटों के लिए कुछ ही देर में वोटिंग शुरू हो जाएगी। आठ बजे वोटिंग शुरू होगी। चुनावी मुकाबले में सत्ता में काबिज आम आदमी पार्टी, बीजेपी और congress मुख्य रूप से मैदान में है। इस चुनाव में कुल छह सौ बहत्तर उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। दिल्ली के एक करोड़ सैंतालीस लाख छियासी हजार तीन सौ बयासी मतदाता आज तय करेंगे दिल्ली की सत्ता पर कौन सी पार्टी काबिज होगी, किसका राज होगा दिल्ली में। चुनाव के नतीजे ग्यारह फरवरी को आएँगे और उससे पहले ये चुनाव बेहद दिलचस्प होता दिख रहा है। दिलचस्प इसलिए क्योंकि मुद्दों की बात कर लीजिए, वार पलटवार की बात कर लीजिए, सब अपने आप को एक दूसरे से आगे दिखाते रहे। जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था के बीच कुछ ही देर में वोटिंग शुरू होगी। छह सौ बहत्तर उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद होगी। आज दिल्ली चुन रही है अपनी सरकार। किसकी होगी दिल्ली, ये सबसे बड़ा सवाल है। और बड़ी खबर, DelhiVidhanSabha की सत्तर सीटों पर वोटिंग शुरू। जिसका इंतजार था वो इंतजार खत्म हुआ। जबरदस्त सुरक्षा के बीच मतदान शुरू हुआ है। सत्तर सीटों के लिए आठ बजे से वोटिंग शुरू, बस शुरू हो चुकी है। छह सौ बहत्तर उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होगा। चुनाव के नतीजे ग्यारह फरवरी को आएँगे। तो तस्वीरें आप जो देख रहे हैं वो लाइव हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर आप देख पा रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर।
तो जबरदस्त सुरक्षा के बीच मतदान शुरू हुआ है। सत्तर सीटों के लिए सुबह आठ बजे से वोटिंग शुरू हुई है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, विदेश मंत्री वोट कास्ट कर रहे हैं अपना। तो क्या आम क्या खास, हर कोई अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहा है दिल्ली में। तो DelhiVidhanSabha की सत्तर सीटों पर वोटिंग, तस्वीरें आप लाइव देख रहे हैं इस वक्त। जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था के बीच आम से लेकर खास पोलिंग बूथ पर पहुंचता हुआ। तो दिल्ली विधानसभा चुनाव मतदान शुरू हो चुका है, वोट पड़ चुका है पहला, और अब सवाल सिर्फ इतना सा है कि दिल्ली की सत्ता पर कौन सी पार्टी काबिज होती है। क्या बीजेपी का वनवास खत्म होगा तकरीबन इकतालीस साल बाद, या congress एक बार फिर से सत्ता में वापसी करेगी, क्योंकि पंद्रह सालों तक दिल्ली पर congress का राज रहा। लेकिन 2013 के बाद एकाएक आम आदमी पार्टी सामने आई और आम आदमी पार्टी ने अपना अधिकार दिल्ली पर जमाया। आज जंग तीन पार्टियों के बीच में है, जिसमें बीजेपी है, आम आदमी पार्टी है और congress है। अमित दुबे जुड़ रहे हैं हमारे साथ, हमारे सहयोगी लाइव इस वक्त। अमित, पहला वोट पड़ चुका है, तस्वीर बताइएगा आप कहां पर हैं और किस तरह का उत्साह मतदाता में दिख रहा है।
जी बिल्कुल, देखिए हमारे पीछे साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह जो है वो लाइन लग चुकी है। हालांकि अभी तक यहाँ एंट्री शुरू नहीं हुई है, जस्ट एंट्री शुरू होने वाली है। पहली बार के वोटर हो, महिला वोटर हो, सभी लोग जो है यहाँ पे लाइन में दिख रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो है, चूंकि वोटरों में खासतौर पे यहाँ पे आकर्षण देखने को मिल रहा है और यही वजह है कि ये लोग सुबह सात बजे से ही यहाँ पे आ गए हैं। जो खास तौर पे पहली बार के वोटर है वो ज़्यादा उत्साहित है। और यहाँ पे और हम आपको यहाँ पे दिखाना चाहेंगे कि बीजेपी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री बी एल संतोष जो है वो यहाँ पे लाइन में लगे हुए हैं। यहाँ पे दिखाना चाहेंगे। सर, अगर बात करें तो क्या कुछ इस बार मुद्दे होंगे, क्योंकि चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है।
चुनाव के मुद्दे रखा गया है पिछले 25 दिनों में। आज एक ही मुद्दा है, बाहर निकाल करके मतदान करना। हम विनती करते हैं साढ़े दस बजे के पहले सब मतदान करें।
सर, विकास जो है खासतौर पर इस
विकास और सुरक्षा दोनों मुद्दा है।
साफ तौर पे ये देख बीजेपी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री हैं बीएल संतोष, जो कि अब वोटिंग के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं, यहाँ पे लाइन में खड़े हुए हैं। और अब चूंकि सुरक्षा कारणों से यहाँ पे जो लाइन है, लाइन से जो है मीडिया को थोड़ा दूर किया जा रहा है। मीडिया के लिए एक अलग गैलरी है जहाँ पे ए, ए, मीडिया के लिए बोला गया है। तो जाहिर तौर पे यहाँ पे चूंकि सबसे बड़ी चीज जब हम अभी बीएल संतोष को सुन रहे थे तो विकास एक अहम प्राथमिकता है। वोटर जो है अपना मन बना चुका है कि किस आधार पे वोट देना है, और चाहे वो विकास की बात हो, चाहे वो देश की बात हो, महंगाई के मुद्दे हो या जिस शाहीन बाग की बात की जाए, तमाम मुद्दे हैं जिन्हें लेके आज दिल्ली की जनता जो है वो अपना मत जो है यहाँ पे डालने वाली है। और साफ तौर पे यहाँ पे बीजेपी और आम आदमी पार्टी में सीधी टक्कर है, जिसकी लगातार जो है चाहे वो सर्वे की बात करें चाहे अन्य लोगों की बात करें, लगातार इस तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि हालांकि congress भी यहाँ पे जिस तरह से लगातार अपने प्रचार प्रसार में लगी रही है, लेकिन उस, उस तरह से अपनी उपस्थिति शायद ना दर्ज करवा पाए। यहाँ पे ये बड़ा सवाल होता है और यही वजह है कि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच में यहाँ पे सीधी टक्कर देखने को मिल रही है।
अमित अमित हम देख पा रहे हैं कितना उत्साह है।
जी
अगर पॉसिबल हो तो मतदाता से थोड़ा सा बात करिएगा, उसको टटोलने की कोशिश करिएगा कि आखिर उसके जहन में चल क्या रहा है, क्योंकि वोट डालने के लिए, अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करने के लिए आज सुबह आठ बजे बाहर निकला है। अगर पॉसिबिलिटी है।
जी बिल्कुल, देखिए एक, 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 एक बार यहाँ पे कोशिश करेंगे कि जो पीछे हैं मतदाता उनसे एक बार बात करने की कोशिश करेंगे कि सर, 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 क्या कुछ मुद्दे हैं? सर, एक एक, एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, प्लीज एक क्वेश्चन। तो साफ तौर पे यहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो सिक्योरिटी लगी हुई है जो कि इस बात की इजाजत नहीं दे रही है।
सुरक्षा सुरक्षा बड़ी बात है, ठीक। हाँ हाँ हम समझ सकते हैं।
जी बिल्कुल कि तो लेकिन यहाँ पे लाइन को साफ तौर पे देखा जा सकता है कि किस तरह से ये लाइन जो है यहाँ पे लंबी हो चुकी है और ये लाइन लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि ये एक वीआईपी पोलिंग बूथ माना जा सकता है क्योंकि जो सीआईएसएफ के जवान है वो भी अंदर प्रवेश कर चुके हैं। लगभग साढ़े दस बजे के आसपास जो है पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, congress अध्यक्ष सोनिया गांधी यहाँ पे वोट डालने के लिए आएंगी। बीजेपी के दिल्ली प्रभारी श्याम जाजू यहाँ पे वोट डालने आएंगे। बीएल संतोष जो है वो लाइन में खड़े हुए हैं, अब उनकी एंट्री हो रही है। उनसे अभी हमने बात की थी, जिस तरह से वो बात कर रहे थे कि किस तरह से यहाँ पे विकास के मुद्दे जो हैं वो यहाँ पे हावी होंगे। तो अब बीएल संतोष का नंबर आ गया है, उनकी अंदर एंट्री हो रही है। तो जाहिर तौर पे अब चूंकि वोटिंग शुरू हो चुकी है और मतदाता जो है हर हाल में पहले वोट करना चाहते हैं और जाहिर तौर पे जब ये लोग वोट करके आएंगे तो एक बार फिर हमारी कोशिश होगी इनसे बात करने की। जी
अमित, आपने congress का जिक्र किया और वीवीआईपी ये बूथ है, यहाँ पर congress के कई दिग्गज मतदान करने के लिए आएँगे, लेकिन मेरा सवाल थोड़ा सा congress की ऊर्जा को लेकर है। ऐसा देखा गया पिछले कुछ चुनावों में जो congress बिल्कुल ये कहें कि उसकी हालत खराब थी, थोड़ा ऊर्जा उसमें आती हुई दिखाई दी, नगर निगम चुनाव हो या फिर लोकसभा चुनाव 2019 का हो, क्योंकि यहाँ पर कई सीटों पर, हालाँकि सात सीटों पर बीजेपी ने कब्जा किया, लेकिन नंबर दो पर तकरीबन पाँच सीटें शायद ऐसी थी जहाँ पर congress नंबर दो रही थी।
देखिए, एमसीडी की बात करें तो बीजेपी लगातार एमसी दिल्ली एमसीडी पे काबिज रही है, चाहे जब congress के गवर्नमेंट हो या आम आदमी पार्टी की सरकार हो, एमसीडी पे बीजेपी का ही कब्जा रहा है। और यही वजह है कि केंद्र केंद्रीय लोकसभा चुनाव या विधानसभा चुनाव की बात करें तो उनमें भी वोटर्स के अलग अलग मत हैं। लोगों को जागरूक करने के लिए एक बार दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पे ये देखो कटआउट रखे गए हैं, हर एक वोट जरूरी है, वोट करे, लोकतंत्र को मजबूत करे, और किस तरह से यहाँ पे ये रखा गया है और जिससे कि लोग ज़्यादा संख्या में वोट करने के लिए आए। लेकिन जिसकी मैं बात कर रहा था कि हर एक चुनाव के अपने अलग संदेश होते हैं, अपनी अलग जो है महत्वाकांक्षाएं होती है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या वो विधानसभा का चुनाव हो या एमसीडी का चुनाव हो। यही वजह है कि यहाँ पे विधानसभा चुनाव में इस आम आदमी पार्टी जो है वो बीजेपी को सीधी टक्कर दे रही है। हालाँकि लोकसभा चुनाव की बात करें, उस सर्वे की बात करें तो बीजेपी एक भारी बढ़त के साथ में आगे थी, सभी सातों सीटें बीजेपी के कब्जे में थी। उससे पहले 2014 की बात करें तब भी बीजेपी के पास सातों सीटें थी। और रिसेंटली अगर 2019 की बात करें तो बीजेपी ना सिर्फ सातों सीटें जीती बल्कि उस आंकड़े पे अगर जाया जाए तो बीजेपी विधानसभा में भी स्पष्ट बहुमत से ऊपर जा रही है। लेकिन चूँकि विधानसभा चुनाव है, विधानसभा चुनाव में अलग मुद्दे होते हैं। कई सारी पिछले पाँच साल से अरविंद केजरीवाल की सरकार चल रही थी, जिस तरह तमाम सब्सिडी दी गई, वो सारी चीज़ें भी जनता के जहन में हैं। और यही बड़ी वजह है कि आम आदमी पार्टी भी अपने आप को आश्वस्त मान के चल रही है कि दिल्ली चुनाव में उनकी जीत होगी। दूसरी तरफ बीजेपी के भी दावे मजबूत नजर आ रहे हैं। जी
अभी तो आपने मुद्दों का जिक्र कर दिया और मुद्दों से ही सवाल निकल कर यह आता है कि एक विज्ञापन देखा था एक पार्टी का, उन्होंने कहा देश बदल गया, अब दिल्ली बदलनी है। हालाँकि देश में ही दिल्ली भी आती है, लेकिन जिन मुद्दों का आपने जिक्र किया, क्या वाकई में उन मुद्दों पर जनता गौर फरमाएगी? क्योंकि मुद्दे कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने वाले मुद्दे ज़्यादा इस चुनाव में देखे गए। चुनाव प्रचार हमने पार्टियों का देखा इस दौरान, उसमें कहीं स्थिरता नहीं थी, कोई मुद्दा बिल्कुल एकदम से यूं कहे जिस पर चोट हो जाए। बीजेपी के चाहे मुद्दे देख लीजिए, आम आदमी पार्टी का वार देख लीजिए, आतंकी जैसे शब्दों का इस्तेमाल हुआ और आ, हिंदू मुस्लिम तमाम तरह की चीज़ें हमने देखी हैं चुनाव प्रचार में, उसका कितना फर्क पड़ने वाला है?
जी बिल्कुल, देखिए फर्क जरूर पड़ेगा क्योंकि खासतौर जो पिछले स्टार्टिंग के जो शुरू के सर्वे थे उसमें कहीं ना कहीं लगातार बीजेपी पिछड़ रही थी, लेकिन उसके बाद जब से इस तरह के मुद्दे आए तो राजनीतिक जानकार भी मानते हैं कि बीजेपी का वोट बैंक किस तरह से बढ़ा है और खासतौर पर शाहीन बाग के इर्द गिर्द जो है पूरा मामला घूमता रहा। दोनों, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो या बीजेपी हो, दोनों एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लगाते रहे। और लेकिन सबसे बड़ी चीज़ की चूंकि राजनीतिक दल जो है वो हर हाल में अपने आप में बढ़त बनाना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी मुद्दा हो, चाहे वो विकास की बात करें या हम देश की बात करें, तो हर एक के अपने अपने मुद्दे हैं, हर एक को पता है कि जनता पे कौन सा मुद्दा कैसे इफेक्ट करेगा और उसी के अकॉर्डिंग जो है पार्टियां उन मुद्दों को उठा के चलती हैं। अगर विकास की बात की जाए तो जिस तरह पंद्रह साल जो है खासतौर पे शीला दीक्षित ने Delhi की हुकूमत संभाली, ना सिर्फ हुकूमत संभाली बल्कि Delhi का जो विकास किया वो भी जग जाहिर है, लेकिन उसके बावजूद congress पीछे पिछले चुनाव अपनी अपना खाता भी नहीं खोल पाई। तो जाहिर तौर पर कई सारी चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ विकास का ही मुद्दा नजर आता है, कई सारे पेच होते हैं जिसकी बात कर रहे थे, चाहे वो हिंदू मुस्लिम की बात हो, चाहे शाहीन बाग की बात हो, चाहे Delhi के चुनाव में पाकिस्तान की बात हो या देश की बात हो, तो कई सारे मुद्दे हैं जो पार्टियां अलग-अलग तरह से उठाती रहती है और अलग-अलग तरह से चलन में है। मतदाता भी जो है वो उनका उनका भी अलग अपना अपना परसेप्शन है कि किस आधार पे वोट देते हैं, लेकिन जाहिर तौर पे सबसे बड़ी खुशी उन लोगों को मिलती है जो पहली बार वोट करने आते, आते हैं, क्योंकि पहली बार वोट करने वाले ने कभी वोट नहीं किया होता, इसलिए वो अपने वोट को लेकर उत्साहित होते हैं।
जी
और ख़ास तौर पे जो भी उनके फेवरेट नेता, जो भी उनकी पार्टियां, उन्हीं के न सिर्फ प्रचार प्रसार में अग्रसर होते हैं बल्कि उनके साथ वोट भी करते हैं। जी।
नजर बनाए रखिएगा अमित, आपके पास हम फिर जानकारी के लिए आएंगे। जिस तरीके से Delhi का दंगल दिलचस्प मोड़ पर है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। अमित हमारे सहयोगी लगातार नजर बनाए हुए हैं क्योंकि वोटिंग शुरू हो चुकी है, Delhi का दंगल शुरू हो चुका है, मतदाता घर से बाहर निकल रहा है और अगर जो आदमी न निकला हो और उससे भी दरख्वास्त ये कि बाहर निकले घर से और अपने मताधिकार का इस्तेमाल करें, अपने नेता को चुने।